नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top और मैं हूं आपके साथ करुणा तिवारी। लोकसभा का चुनाव है और इसमें सात चरण में चुनाव होने वाला है। अब देखिए, चार चरण का जो चुनाव है वो हो चुका है और पांचवें चरण का चुनाव होने वाला है जो कि बीस मई को होगा। अब देखिए, हर चरण के चुनाव में बिहार में कुछ ऐसी सीटें रह रही है जो हम हॉट सीट बनी हुई है, जो सबकी निगाहों में आ जा रही है। अब इस बार पांच चरण के चुनाव में भी देखिए, पा, पांच सीटों पर चुनाव होने वाला है। सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, मधुबनी, सारण और हाजीपुर। अब देखिए, हाजीपुर भी है जो हॉट सीट बना हुआ है क्योंकि वहां से चिराग पासवान है। दूसरा है सारण लोकसभा क्षेत्र, जो कि सारण को देखा जाए तो सारण भी हॉट सीट बना हुआ है। इसकी वजह भी है क्योंकि यहाँ से लालू प्रसाद यादव की बेटी rohini acharya यहाँ से चुनाव पहली बार लड़ रही है। अब यहाँ पहले से ही रघुवंशी और यदुवंशी के बीच में एक मुकाबला रहता है। अब जातीय समीकरण के अनुसार देखा जाए तो यहाँ पे लालू प्रसाद यादव जो है वो हमेशा से कहते आए हैं कि लालू का मतलब यादव और यादव का मतलब लालू। लेकिन 2014 से ही यहाँ पे राजीव प्रताप रूडी बीजेपी यानी एनडीए के प्रत्याशी जो हैं वो यहाँ से जीतते आ रहे हैं, लालू प्रसाद यादव को यहाँ से हराते आ रहे हैं। अब एक तरफ हो गए रघुवंशी और दूसरे तरफ यदुवंशी। अब दोनों के बीच में मुकाबला होता है क्योंकि जो जाति है वो कहीं ना कहीं हावी तो जरूर होती है। अब इस बार भी लालू प्रसाद यादव को एक बड़ा टेंशन हो गया है सारण लोकसभा क्षेत्र में। बता दें कि वहां से उनके बड़े बेटा जो Tej Pratap Yadav है, उनकी पत्नी ऐश्वर्या राय सारण की ही बेटी है। अब देखिए, ऐश्वर्या राय Chandrika Rai की बेटी है और जो वही Chandrika Rai है जो एक समय में आरजेडी के वो बड़े नेता थे। अब आरजेडी के 2019 में लोकसभा चुनाव में वो आरजेडी के प्रत्याशी थे, राजीव प्रताप रूडी के विरुद्ध वहां पे खड़े थे, लेकिन 2019 में वो राजीव प्रताप रूडी से हार गए थे और भारी मतों से हारे थे। फिर से वही समीकरण आया, एमवाई का समीकरण चला। बिहार में जातीय समीकरण के अनुसार हर जगह चुनाव हो रहा है और जातीय जनगणना भी हुई है, इसलिए अब लालू प्रसाद यादव को एक टेंशन हो गया है उनके अपने ही समधी से, जो कि वहाँ के जो बहुत बड़े नेता हैं Chandrika Rai. अब Chandrika Rai एक समय था कि लालू प्रसाद यादव के लिए हमेशा से वहाँ खड़े रहते थे और वोट मांगते थे, लेकिन 2020 में के विधानसभा चुनाव में वो जेडीयू में शामिल हो गए, आरजेडी को छोड़े और वो जेडीयू में शामिल हो गए। अब देखिए, Chandrika Rai वहां से इस वक्त मतलब जो 2024 का जो लोकसभा चुनाव है इसमें राजीव प्रताप रूडी के लिए वो हर जगह जा रहे हैं, जनता के बीच जा रहे हैं और रैली भी कर रहे हैं, जनसभा भी कर रहे हैं, लोगों के बीच में जनसंपर्क भी साध रहे हैं, सभा भी रख रहे हैं, मीटिंग भी रख रहे हैं राजीव प्रताप रूडी को वोट दिलाने के लिए, एनडीए के को वहां पे जीत हासिल कराने के लिए। कहीं ना कहीं उनको ये भी टारगेट है उनका कि दो हज़ार 25 का जो विधानसभा चुनाव है, एनडीए भारी मतों से हर विधानसभा पर जीते। तो देखिए, लालू प्रसाद यादव को टेंशन तो बढ़ेगी ही, क्योंकि उनकी बेटी जो है पहली बार चुनाव लड़ रही है और वो जमकर प्रचार प्रसार में भी लगी हुई है, मीडिया से भी बातचीत करती हुई हमेशा नजर आ रही है। अब एक तरफ जो Chandrika Rai है वो अपनी बेटी को भी लेकर, जो कि उनकी बेटी जो ऐश्वर्या राय है Tej Pratap Yadav की पत्नी है और इनके बीच तलाक का भी मामला जोरों पर है और वो वही ऐश्वर्या राय के प्रताड़ना को लेकर उन्होंने केस किया है लालू प्रसाद यादव के फैमिली पर। अब देखिए, माना जा रहा है कि अब अपनी बेटी के अपमान का बदला लेने के लिए चंद्रिका ने saran lok sabha seat से बीजेपी प्रत्याशी राजीव प्रताप के रूढ़ी के समर्थन में जोर शोर से प्रचार कर रहे हैं। Chandrika Rai ने अपने क्षेत्र में एनडीए को मजबूत करने के लिए लगातार बैठकें कर रहे हैं और दौरे भी कर रहे हैं। उन्होंने दावा किया कि saran lok sabha क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली सभी विधानसभा सीटों में एनडीए को बहुमत से यहाँ पर लीड मिलेगी। दूसरी ओर saran lok sabha seat पर rohini acharya के लिए लालू परिवार ने अपना पूरा जोर लगा दिया है। लालू और राबड़ी से लेकर तेजस्वी और Tej Pratap Yadav ने रोहिणी के लिए जोर शोर से प्रचार किया है। सारण में पांचवें चरण में 20 मई को मतदान होना है। इसके लिए चुनाव प्रचार का शोर बीते दिनों शनिवार को थम गया है। सारण में रोहिणी यादव और राजीव प्रताप रूडी में किसका सिक्का चलेगा यह तो 4 जून को पता चलेगा। लेकिन देखिए, कहीं ना कहीं इस राजनीति में भी अब पारिवारिक जो मामला है वो भी सामने दिख रहा है, क्योंकि Chandrika Rai उन लालू प्रसाद यादव के समधी है, बड़े बेटा से उनकी बेटी का शादी हुआ है। अब देखिए, जो जिस तरीके से प्रताड़ना का भी केस चला है, कहीं ना कहीं Chandrika Rai चाह रहे हैं कि वहां से उनकी बेटी हार जाए और वहां पे एनडीए की सरकार बने, यानी राजीव प्रताप रूडी भारी मतों से फिर से एक बार जीते। राजीव प्रताप रूडी बता दें कि दो बार से लगातार वहां पे सांसद बनते आ रहे हैं, तीसरी बार मौका होगा, अगर वो जीतेंगे तो यहाँ पे भारी मतों से वो चुनाव टक्कर है, लेकिन भारी मतों से उम्मीद है कि वो जीत जाएंगे, क्योंकि एक तरफ Chandrika Rai का दावा भी है कि यहाँ पे एनडीए की ही सरकार बनेगी। ऐसे ही और तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे और देखते रहे The Bihar Top.